HEMICHORDATA phylum में एग्जाम्पल्स को लेकर। तो हम एक इंटरेस्टिंग कहानी फिर से आपको सुनाने वाले हैं और उस इंटरेस्टिंग कहानी से मैं आपको HEMICHORDATA के जो एग्जाम्पल NCERT में दिए हैं वो बहुत इजीली याद कराने की कोशिश करेंगे। तो एग्जाम्पल को याद करने के लिए जो मैं ट्रिक दे रहा हूं या मेमोरी ट्रिक दे रहा हूं वो एक कहानी है एक्चुअली में। उस कहानी में कुछ खास आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि हम अपनी लाइफ में और भी कई कहानियां सुनते रहते हैं डेली लाइफ में, वैसे ही आपको एक और छोटी सी मैं कहानी सुना रहा हूं और इस कहानी से मैं आपको NCERT में जो HEMICHORDATA के एग्जाम्पल्स दिए गए हैं उनको याद कराने की कोशिश करूंगा। तो चलिए, आज की कहानी जो है उसमें ना तो कोई हीरो है, ना कोई हीरोइन है, ना कोई विलन है, बल्कि आज की कहानी में एक लड़का है जिसको बॉडी बनाने का बहुत शौक होता है, यानी कि उसका फेवरेट हॉबी होती है, उसकी जो अपनी हॉबी होती है वो है कि उसको बहुत अपनी बॉडी जो है वो मस्कुलर बॉडी बनाना, एकदम बॉडी बिल्डर बनने का उसको शौक होता है। अभी तक उसको अपनी लाइफ में ऐसा कोई भी ट्रेनर नहीं मिला होता है जो उसको प्रॉपरली गाइड करे जिम के अंदर और उसको उसकी जो भी हॉबी है, उसकी एक मस्कुलर बॉडी हो, उसको बनाने में उसकी हेल्प करे। अचानक उसकी सिटी का एक बहुत ही फेमस ट्रेनर, जो बहुत ज़्यादा नामी ट्रेनर होता है, वो सोचता है कि आज उससे मिलता हूं मैं, और शायद अगर वो मुझे सिलेक्ट कर लेता है, अपनी जिम में मेंबरशिप दे देता है, तो मैं उसकी जिम में उसके गाइडेंस में वैसी बॉडी बना पाऊंगा जैसा उसका, यानी कि हमारी कहानी का जो किरदार है उसका एक सपना है। तो वो अपनी सिटी के एक बहुत बड़े ट्रेनर के पास जाता है जिसकी अपनी खुद की जिम भी होती है, और वो ट्रेनर के पास जाकर रिक्वेस्ट करता है कि मुझे भी आपकी तरह बॉडी बिल्डर बनना है। ट्रेनर उससे बोलता है कि अगर आपको मेरी तरह बॉडी बनाना है तो आपको मेरे कुछ बेसिक से क्वेश्चन का आंसर देना होगा। यानी कि ट्रेनर एक शर्त रखता है कि अगर आपको मेरी तरह बॉडी बनाना है तो आपको कुछ मेरे बेसिक क्वेश्चन का आंसर देना होगा, सही सही आंसर देना होगा, तब मैं ये मानूंगा कि आप मेरी जिम में मेंबरशिप ले सकते हैं और मेरी तरह बॉडी बना सकते हैं। चलिए, हमारी कहानी में जो लड़का है कमज़ोर सा, जिसको बॉडी बनाना है, वो तैयार हो जाता है और वो ट्रेनर से बोलता है आपका जो भी क्वेश्चन है आप वो मुझसे पूछ सकते हैं। तो ट्रेनर का जो क्वेश्चन होता है वो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन होता है और उस क्वेश्चन को आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि हमें बल और शक्ति कहाँ से मिलती है। तो ट्रेनर जो है वो उससे क्वेश्चन पूछता है जो उसकी जिम में आया हुआ स्टूडेंट होता है कि आप बताइए हमें बल और शक्ति जो है वो कहाँ से मिलती है। तो ये क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी वो लड़का जो है वो उसका आंसर नहीं दे पाता और वो इस तरीके से रिएक्ट करता है कि ये किस टाइप का क्वेश्चन है और आपने ये मुझसे क्या पूछ लिया कि हमें बल और शक्ति कहाँ से मिलती है।
बल और शक्ति हमें कहाँ से मिलती है ये मुझे नहीं पता। यानी कि जो स्टूडेंट है, जो ट्रेनर के पास आया है, वो आंसर देता है कि मुझे नहीं पता बल और शक्ति हमें कहाँ से मिलती है। एक सड़े से क्वेश्चन का आंसर ना दे पाने की वजह से जो जिम का ट्रेनर होता है वो काफ़ी गुस्से में आ जाता है और बोलता है कि अगर डफर तुम्हें इतना भी नहीं पता कि हमें बल और शक्ति कहाँ से मिलती है तो तुम कैसे मेरी तरह बॉडी बना सकते हो। चलो कोई बात नहीं, क्योंकि तुम बड़े ही डेडिकेटेड इंसान हो, मेरे पास आए हो, इसलिए मैं तुम्हें बताता हूं कि हमें बल और शक्ति कहां से मिलती है। तो जो ट्रेनर का क्वेश्चन है वो इतना सा है कि हमें बल और शक्ति कहां से मिलती है, और इसका आंसर भी ट्रेनर अपने शब्दों में देता है उस लड़के को, और वो आंसर क्या होता है वो मैं आपको बता रहा हूं। हमें बल और शक्ति कहां से मिलती है, that is the very fundamental question, ये आपको याद हो गया होगा। और हमें बल और शक्ति कहाँ से मिलती है बच्चे भी जानते हैं, ग्लूकॉन डी से, यानी कि ग्लूकॉन डी को हम कॉमनली क्या कहते हैं, ग्लूकोज। तो आंसर आपको मिल चुका है, हमें बल और शक्ति कहाँ से मिलती है, तो आपका आंसर है हमें बल और शक्ति जो है वो ग्लूकोज से मिलती है। और आप बिलीव कीजिए आपको वो दोनों एग्जाम्पल याद हो चुके हैं जो HEMICHORDATA के NCERT में दिए गए। तो हमें बल और शक्ति कहां से मिलती है, हमें से आपको याद रखना है हेमिकॉर्डेट की बात हो रही है, और हमें बल और शक्ति कहां से मिलती है, जिसका आंसर है ग्लूकोज से मिलती है। और मैं अब आपको याद कराता हूं इस मेमोरी ट्रिक के थ्रू आप कैसे याद रख सकते हैं HEMICHORDATA के वो दोनों एग्जाम्पल जो NCERT में दिए गए हैं। तो बल, यहां पर मैंने वर्ड यूज किया है बल, तो यहां पर बहुत ईजी है, यहां पर आप बल से और ग्लूकोज से एक नाम ड्राइव्ड कर सकते हैं, किससे, बल से और ग्लूकोज से। तो मैं बल और ग्लूकोज से यहां पर एक नाम को ड्राइव्ड कर सकता हूं, और वो नाम, नाम क्या होगा, तो बल और ग्लूकोज से आपको याद रखना है बलानोग्लॉसस। तो बलानोग्लॉसस जो है वो एक एग्जाम्पल है हेमिकॉर्डेट्स का, जो आपने यहां पर याद रख लिया है बल और ग्लूकोज से। तो हमें बल और शक्ति कहां से मिलती है, ये क्वेश्चन था, उसका आंसर था ग्लूकोज से मिलती है। तो बल और ग्लूकोज से आपने याद रखा बलानोग्लॉसस। उसी तरीके से आपको शक्ति और ग्लूकोज से याद रखना है एक और दूसरा एग्जाम्पल हेमिकॉर्डेट का, और वो होगा सैकोग्लॉसस। तो हमने कैसे याद रखा, बल और शक्ति से। तो यहां पर बल और शक्ति दो चीजें यहां पर यूज हो रही हैं। बल और ग्लूकोज से आपने याद रखा बलानोग्लॉसस, और शक्ति और ग्लूकोज से आपको याद रखना है सैकोग्लॉसस। तो देखिए बड़े आसानी से आपने दोनों एग्जाम्पल को याद कर लिया। तो ट्रेनर का क्वेश्चन था, हमें बल और शक्ति कहां से मिलती है, आपने आंसर दिया या ट्रेनर ने आपको बताया ग्लूकोज से। तो बल और ग्लूकोज से आपने याद रखा बेलेनोग्लॉसस, एंड यहां पर देख सकते हैं शक्ति और ग्लूकोज से आपने याद रखा सैकोग्लॉसस। इस तरीके से आप देख सकते हैं NCERT ने जो इमेज बनाई हुई है एनिमल की, ये आप देख सकते हैं ये वाली इमेज जो आपको दिख रही है ये बलेनोग्लॉसस की इमेज है। और आपको हमेशा याद रखना है, कई बार इस इमेज को क्वेश्चन में देकर आपसे पूछा जाता है कि ये इनमें से कौन सा हेमिकॉर्डेट है, तो इस इमेज से आपको पता होना चाहिए बलेनोग्लॉसस की इमेज है। सैकोग्लॉसस की कोई इमेज NCERT ने नहीं दी है और हमें किसी इमेज को याद रखने की जरूरत भी यहाँ पर नीट एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल नहीं है। तो I hope कि आपने एग्जाम्पल को बहुत प्रॉपर वे में समझा होगा। हमें बल और शक्ति कहां से मिलती है? ग्लूकोज से। बल और ग्लूकोज से बलेनोग्लॉसस, एंड शक्ति और ग्लूकोज से आपको याद रखना है सैकोग्लॉसस। तो I hope कि इस लेक्चर को आपने बहुत एंजॉय किया होगा, आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है और आपने हेमिकॉर्डेट्स को बातों बातों में पढ़ लिया है और सीख लिया है तो आप इस लेक्चर को लाइक कीजिए, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.